नमस्कार आप देख रहे हैं दावन दिफार पियम नरिन मोदी आज पोलेंड और यूक्रेन का दौरा करने के बार वापस सोदेश लोट आए उनके नई दिल्ली पहुचते ही रूस और यूक्रेन दोनों की तरफ से एक अच्छी खबर सामने आई दोनों देशों ने धाई साल से चारी जंग के दोरान बनाए गए युद्ध बंदियों को छोड़ने का फैसला किया है दोनों ही देशों के मिला कर कुल 230 युद्ध बंदी अपने अपने वतर वापस लोट गए हैं यूकरेन की धरति पर प्यम मोदी ने ये साफ कर दिया था कि वो युद्ध के पक्षतर नहीं है केवल शान्ती का संदेश लेकर आए हैं पीम ने कहा था कि मैंने रूसी राश्टपती की आख में आख डाल कर कहा था कि युद्ध किसी भी समस्या का समाधान नहीं हो सकता। ऐसे में दोनों देशों का युद्ध बंदियों को छोड़ना शांती की दिशा में एक सकारात्म कदम की रूप में देखा जा रहा है।